Hi everyone, welcome to my channel, my name is Priyadogra and I'm back again with another video. आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ, इसरो के तरफ से दो नए प्रोग्राम्स लाँच किये गए हैं. So आज की इस वीडियो में हम complete detail देखेंगे किस तरह से उस प्रोग्राम में enroll करना है, दोनों के दोनों प्रोग्राम्स के अंदर आपको certificate of completion मिल रहा है. किस तरह से ले सकते हैं, क्या details है, कब ये events होने वाले हैं, सभी की सभी information के बारे में जानने के लिए मैं आपको यही बोलूँगी, इस वीडियो को एंद तक जरूर देखियेगा, तकि आपको पूरा प्रोसेस पता चल सके कि क्या इस event में आपको मिलेगा. So, चलिए, शुरू करते हैं आज के हमारी ये वीटियो, without wasting any time, let's get into it. Before starting the video, I would like to request all my viewers, if you are new to my channel, then please go and subscribe to it. And don't forget to hit the bell icon so that you never miss an update. Also, I'm active on Metallicrom channel and my WhatsApp group. So, if you want to ask me anything related to free courses, certification, or anything related to your career, then you can join me there. Let's see, आज का हमारा इस्टो की तरफ से, जो दो प्रोग्राम्स हमें मिल रहे हैं, उसकी डीटियल्स. So, लीचे लिंक आपको description में मिल जाएगा. वहाँ पर आप जाके ये पता कर सकते हैं, कि दो कोर्स कौन कौन से हैं. लिंक के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं, दो कोर्स बताये गए हैं, जियो स्पेशल टेक्नोलोजी फोर आर्केलोजिकल स्टाडीज. ये होने वाला है में 17 से 28 के बीच में, और एक और आपको यहाँ पर जो कोर्स मिल रहा है, that is one day workshop on lunar remote sensing and its application. ये पहले भी आपके पास event आचुगा है, one day workshop के अंदर आपको free certificate मिलता है. ISRO and IARIS के अंदर ये एक benefit होता है, कि चाहें आपको workshop मिले या कोर्स मिले, और schedule भी दिया गया है. क्लिक करेंगे, आपके पास files जो है, वो download हो के आ जाएंगी. PDF मैंने अल्रेड़ी यहाँ पर download करके रखे हो हैं, तो मैं आपको दिखा देती हूँ. पहले बात करते हैं, Geo Special Technology for Archaeological Studies के बारे में. इस course के अंदर आप देख सकते हैं, Geo Informatics, Remote Sensing, Geographical Information System. इन topics के बारे में आपको सिखाया चाहेगा, अगर आप इसरों की तरफ से free course पढ़ना चाहते हैं, इसी तरह की terminologies और इसी तरह की courses आपको इसरों की तरफ से मिलते हैं, तो आप यहाँ पे courses भी देख सकते हैं, curriculum भी देख सकते हैं, tools, techniques के बारे में, हर चीजों के बारे में आपको यहाँ पे जो है, वो सिखाया चाहेगा related to Geo Special. अगर आपको course का study material चाहिए, उसके लिए भी link यहाँ पे drop करके रखा हुआ है, तो आप जाके यहाँ से अपना course का material डाउनलोड कर सकते हैं, course की fee की बात करूँ, तो यहाँ पे कोई fee नहीं लगने वाली है, आपकी हर एक बाकी ज़रो courses की तरह, आपको यह course भी और यह workshop भी आपके सकते हैं, free of cost मिल रही है, अब बात करते हैं कि यहाँ पे targeted audience कौन कौन सी है, so targeted audience, anybody, any professional who is from state government, private organization, जो इन्ही topics पे काम कर रहे हैं या काम करना चाहते हैं, वो इसके लिए, इसके लिए enroll कर सकते हैं, but in case आप student है, and if you are interested in this technologies और इन चीजों के बारे में आप पढ़ना चाहते हैं, then you are most welcome, आप जाके इसके लिए enroll कर सकते हैं, बात करते हैं किस तरह से registration करनी हैं, उससे पहले मैं आपको second course के बारे में बता देती हूँ, so second course आपको यहाँ पे मिल रहा है, one day workshop है on lunar remote sensing and its application, इसके अंदर भी आप देख सकते हैं, वरक्शॉप के बारे में सारी detail दी गई है, क्या-क्या चीज़ें सिखाये जाएगी, lunar remote sensing के बारे में, then mineralogy on the moon, फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं, चंद्रायन 2 जो है, उसके बारे में आपको initial results, panel discussion की वे sessions होने वाले हैं, तो हर एक चीज़ यहाँ पे mention की गई है, अगर target participants के बारे में बूल जाए, तो anybody who is from the technical background, can apply for this workshop, और यहाँ पे आपको after applying, आपको certificate भी मिलने वाला है, जिसकी information आप देख सकते हैं, award of participation certificate यहाँ पे लिखा गया है, तो अगर आप 70% attendance यहाँ पे लेकर आ जाते हैं, तो आपको यहाँ पे award of participation certificate दे दिया जाता है, course की fees की बात करूँ, तो आप देख सकते हैं, कोई course की fees नहीं लगने वाली है, free of cost आपको मिल रहा है यह, अब मैं आपको यहाँ पे schedule बताना चाहूँगी, सो lunar remote sensing और application के लिए, आप देख सकते हैं, 10.30 से 10.45 के बीच में यह start हो जाएगा, यह May 12 को होने वाला है, और यहाँ पे with timing आपके पास बताए गई है, साथी में आपको यह भी बताया गया है, कि faculty कौन रहने वाली है, कौन सा topic उस particular date को, और उस particular time को discuss किया जाने वाला है, with lunch break आप देख सकते हैं, हर एक चीज़ यहाँ पे schedule में बताए गई है, बात करें दूसरे हमारे program की, which is geospatial technology for archaeological studies, इसका भी बताया गया है, कि कौन सी date को, कौन सा event होने वाला है, तो यह आप यहाँ पे देख सकते हैं, schedule और course के बारे में, जितनी भी details थी, वो आपको in PDF से मिल जाएगी, और यह आप कहां से ले सकते हैं, जब आप यहाँ पे click करेंगे, course brochure और schedule में, तो आपके पास यह PDF डाउनलोड हो के आ जाएगी, अब बात करते हैं, registration कैसे करनी है, तो उसके लिए भी हमाई पास option दिया गया है, online registration form आप खोल लीजे, जिसे आप खोलेंगे, सबसे पहले आपको register करना होगा, अगर आपने पहले मेरी videos देखी हैं, जो कि मैं इस रोपे लेके आती रहती हूँ time to time, तो आपको पता है कि registration कैसे करनी है, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, फुल name, email और password के साथ आप यहाँ पर register कर सकते हैं, अल्रेडी registered हैं, तो लॉग इन कीजे, लॉग इन करने के बाद, फिर्स टेप आपका रहता है कि आपको यहाँ पर जो कोर्स है, वो select करना है, तो अल्रेडी मैं apply कर चुकी हूँ, यहाँ पर जो भी कोर्स प्रोवाइड किये जा रहे हैं, बाकी आपको यहाँ पर दिखा देगा, किस तरह के कौन से courses available हैं, तो वो course आप चूज करके, देन आप mode of registration चूज कर सकते हैं, इंडिविजुली आपको register करना है, वो भी option available है, अगर आप IARS Nodal Center के थुरू करना चाहते हैं, तब भी आप कर सकते हैं, benefits और इसके pros and cons, मैंने आपको पहले वाली वीडियो में बताएं हैं, कि क्या इसके pros and cons रहते हैं, कि अगर आप individually registration करते हैं, तो आप final exam के लिए eligible नहीं होते हैं, और आपको certificate भी यहाँ पर participation का दिया जाता है, जबकि अगर आप IARS Nodal Center के थुरू करते हैं, तो आपका institute का name यहाँ पर, जो है वो required होगा, और वही institute यहाँ पर apply कर सकते हैं, जो कि IARS Nodal Center के साथ eligible होंगे, तो एक बार आप अपने criteria देख लीजिए, कि आपका institute जो है, वो IARS Nodal Center के अंदर आता है, कि नहीं आता है, otherwise आप individually register कर लीजिए, एक बार यह choose करने के बाद, आपको नीचे बताना है, कि इसका course का content आपके लिए क्यों useful होगा, next पे click कर दीजे, next पे click करने के बाद, आपके पास यहाँ पे आपकी personal details पूछी जा रही है, आपका full name, date of birth, आपका gender, city, और country and state, यह बताने के बाद, आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अपनी highest qualification बता सकते हैं, major subjects जो आपने choose किये थे, board, university और year of passing, यह आपको बताना है, उसके बाद आप अपनी professional और document details दे सकते हैं, आपका employment status and आपकी highest qualification क्या है, save and continue करते ही, आपके पास आपका preview आजाएगा, जहाँ पे सारी के सारी details बताई गई हैं, कि आपने जो जो चीज़ें यहाँ पे enter की होंगी, एक बार यह preview करने के बाद, आप apply पे click कर दीजे, और आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपकी seat यहाँ पे book हो जाती है, so details में मैंने आपको provide कर दी है, schedule भी मैंने आपको बता दिया है, और साथ मैं आपको registration कैसे करनी है, वो भी मैं आपको बता चुकी हूँ, बाकी login link आपके साथ, आपकी email id पे drop कर दिया जाएगा, जिसके through आप क्या कर सकते हैं, इन workshop को attend कर सकते हैं, and at the end of attending this workshop, you'll get a certificate from ISRO also, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, I hope आपको वीडियो पसंद आई है, अगर informative भी लगी हो, तो अपने friends के साथ जरूर share कीजेगा, ताकि उनको भी इसके बारे में information मिल सके, और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए, आप मेरे चानल को subscribe कर सकते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, thanks for watching.